राधे राधे, जय श्री कृष्णा। Kahani Sangrah में हमारे सभी श्रोताओं का हार्दिक अभिनंदन है। भक्तों, आज की कथा के रूप में हम वैशाख महात्म्य के 22वें दिन के महात्म्य को श्रवण करेंगे। इससे पहले 21वें दिन की कथा के महात्म्य की वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाल रखी ही। यदि किसी कारण मेरे किसी श्रोता बंधु ने इसका श्रवण नहीं कर पाया हो तो मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट में जाकर संपूर्ण महात्म्यों को श्रवण कर वैशाख माह के पुण्य फल के भागीदार बन सकते हो। आइए वैशाख महात्म्य का 22वां अध्याय श्रवण करें। इससे पहले 21वें अध्याय में श्री श्रुत देव जी कहते हैं, शंख मुनि और व्याघ्र दोनों ही सर्प योनि को त्याग कर हाथ जोड़े पुरुष को देखकर विस्मित हुए। तब शंख मुनि बोले कि किस पाप से तेरी यह दशा हुई, तू कौन है और कौन से सद्गुणों के कारण तूने सर्प योनि को त्यागा? तब दोनों हाथ जोड़े हुए बोला, मैं पूर्व जन्म में एक ब्राह्मण का पुत्र था, परंतु मैं हटी धर्म न मानने वाला वैशाख माह कथा सुनने वाले भक्तों की कथा में जाकर उनका ध्यान भंग करता। इसी पाप के कारण मैं चौरासी लाख योनि को भोग कर अब सर्प की गति को प्राप्त हो सौ वर्षों से भूखा इसी पेड़ की खोखल में अपनी मुक्ति की राह देख रहा था। आपके द्वारा व्याघ्र को वैशाख धर्म सुनाने पर मैंने अपनी आंखों के गोलक द्वारा सुन लेने पर मैं सभी पापों से मुक्त हो आपके समक्ष खड़ा हूँ। अब आप अनुग्रह कर कृपा करें जिससे मेरी सदा हरि में प्रीत बनी रहे। तब शंख मुनि उसे सभी धर्म बता बहेलिए को राम नाम का मंत्र का जापते दक्षिण की ओर चले गए। अब आगे की कथा में मैथिली नरेश श्री श्रुत देव जी महाराज से बोले, हे गुरुदेव, इस वैशाख माह में कौन कौन सी तिथियां परम पुण्यमयी है तथा इन तिथियों में क्या क्या दान करना उत्तम है तथा संसार में इस धर्म को किसने प्रख्यात किया, यह सब मुझे बताने की कृपा करें। तब श्री श्रुत देव जी महाराज बोले, इस माह की प्रत्येक तिथि में स्नान दान पूजा करने से तत्काल मुक्ति मिल जाती है तथा हरि कथाएं तथा वैशाख धर्म सुनने सुनाने से रोग दोष दुख दरिद्रता से मुक्ति मिल जाती है। जो इन पवित्र तिथियों को बिना पूजा दान जप तप में व्यतीत करता है वह गौघाती, कृतघ्न, मित्रघाती तथा आत्मघाती होता है। दरिद्री हो या धनवान, अंधे, लंगड़े, विधवा, स्त्री, बालक कोई भी हो, सबको यह धर्म अति शुभता प्रदान कर शांति देने वाला है। चैत के महीने में जब मेष की संक्रांति हो, उसी समय समस्त पापों का नाश करने वाली अमावस्या कोट गया तीर्थ का पुण्य फल देने वाली है। इस दिन से जुड़ी पितरेश्वरों से संबंधित एक कथा पुराणों में वर्णित है, जो हर्क और पितरों की है। जब पृथ्वी पर सावर्णिक मनवंतर का राज्य था, तब तीसरे कलयुग के अंत में संपूर्ण धर्मों का लोप हो चुका था। उस समय अनर्थ देश में धर्म वर्ण नाम का एक ब्राह्मण हुआ। तब उन्होंने कलयुग के प्रथम पाद में मनुष्यों को पापों से युक्त अपने अपने वर्ण धर्मों से हीन देखा। तब एक दिन वह मुनि महात्माओं के शस्त्र यज्ञ के दर्शन के निमित्त पुष्कर तीर्थ गया। वहां ऋषि मुनि कलयुग की प्रशंसा कर रहे थे। सतयुग में माधव भगवान एक वर्ष तप करने से प्रसन्न होते हैं, वहीं त्रेता युग में एक महीने में और द्वापर युग में एक पक्ष अर्थात पंद्रह दिन में प्रसन्न हो जाते हैं। उसमें भी दस गुना अधिक पुण्य फल कलयुग में सिर्फ भगवान विष्णु का स्मरण व हरि कथा सुनने से प्राप्त हो जाता है। यह प्रसंग चल ही रहा था, तभी देवर्षि नारद हंसने लगे और उन्मुक्त की भांति नाचने लगे और बोले, निःसंदेह यह कलयुग बड़ा ही पुण्य वाला युग है। कलेश नाश करने वाले केशव भगवान स्मरण मात्र से ही इस युग में प्रसन्न हो जाते हैं, परंतु कलयुग के आगमन में आप लोगों का यहाँ रहना अब सही नहीं है। इस पाखंड भारत को छोड़कर अन्यंत्र जहाँ मन प्रसन्न हो वहाँ विचरो। यह वचन को सुनकर व्रतधारी मुनि यज्ञ संपन्न कर शीघ्र ही वहाँ से चले गए तथा धर्मवर्ण भी पृथ्वी त्यागने का विचार कर ब्रह्मचर्य का व्रत धारण कर साधु की भांति कलयुग के अनाचारों को देखने के लिए दीपों को चला गया। संपूर्ण मानव जाति घोर पापों से लिप्त है। ब्राह्मण, शूद्र, सन्यासी पाखंडी हो गए हैं। पति पत्नी पति में, गुरु शिष्य में, सेवक स्वामी में, पिता पुत्र में परस्पर विरोधी व्यवहार करते हैं। ब्राह्मण शूद्रवत हो गए हैं, गाय बकरी के समान हो गई है, वेद कहानी मात्र रह गए हैं, सत्कर्म साधारण हो गए हैं, देवताओं को छोड़कर भूत प्रेतों की पूजा हो रही है, अधम और नीच लोग पूजनीय हो गए हैं। इस कलयुग में भाई बहन को पिता पुत्री से संगम करते हैं, साधु महात्माओं का अपमान होता है, पापियों का सत्कार हो रहा है, अर्थात घोर दुराचार हो रहा है। यह सब देखते घूमते हुए धर्म वर्ण आश्चर्य युक्त दुखी मन पितृलोक को चला गया। वहां पितृलोक को कई भयंकर दुखों से युक्त अंधकूपों में पड़े त्राय त्राय करते देखा, जहां उसका किसी भी प्रकार का कोई सहारा नहीं था। वहां यह देखकर वह विस्मित हुआ और बोला, तुम कौन हो? तुमने कौन से ऐसे दुष्कर्म किए हैं जिससे तुम घोर कष्ट भोग रहे हो? तुम किस गोत्र से उत्पन्न हुए? तुम्हारा उद्धार कैसे होगा? यह सब तुम मुझे बताओ, तुम्हारा आज ही कल्याण हो जाएगा। उसके ऐसे वचन सुन दुख से व्याकुल पितरेश्वर प्रसन्न हो दीन वाणी में कहने लगे, हम श्री वत्स गोत्री हैं, हमारा वंश पापों से क्षीण है, हमारे लिए पिंडदान करने वाली कोई संतान नहीं, इसी से हम दुरात्मा अंधकूप में पड़े हैं। हमारे कुल में एक ही धर्म वर्ण बड़ा ही यशस्वी है, वह सबको छोड़कर अकेला विचरता है। उसने गृहस्थी धारण नहीं की, वह दुर्वा का तंत्र रूप है और जिसे पकड़कर हम इस लोक में लटक रहे हैं। अतः धर्म वर्ण की आयु क्षीण होने पर हम इस अंधता मिश्र दुर्गम कूप में गिर पड़ेंगे, जिससे हे तात तुम शीघ्र ही पृथ्वी पर जाकर धर्म वर्ण को समझाइए कि तेरे पितरेश्वर दुख से पीड़ित वह एक दूब अर्थात तेरे सहारे लटक रहे हैं। तेरे मरने पर, तेरी संतान न होने पर हम और तू अर्थात हम सब अंध मिश्र कूप में पड़े रहेंगे। इसलिए गृहस्थ धर्म को ग्रहण कर संतान उत्पन्न कर। जब वह संतान गया को जाए तो वहां जाकर वैशाख धर्म करे। विष्णु भक्त हो वह एकादशी व्रत को धारण करे। हर की पापनाशक कथा सुने, जिससे उसकी सौ पीछे की और सौ आगे की पीढ़ी नरक जाने से बच सकें। हमको तथा उसको तभी सदगति प्राप्त होगी। तुम उसे ऐसे सत्य वाक्य समझाकर धर्म वर्ण को विवाह करने के लिए प्रेरित करना। पितरेश्वरों की ऐसे वचनों को सुनकर रोता हुआ हाथ जोड़कर प्रणाम कर धर्म वर्ण बोला, हे पितरेश्वर, मैं ही तुम्हारा दुराराही, तुम्हारा वंशधर हूँ। मेरा ही नाम धर्म वर्ण है। मैंने यज्ञ में देवर्षि नारद जी के वचन सुने। मैं पृथ्वी पर बहुत से पापी मनुष्यों को देख कुसंगति के भय से दीप दीपांतरों में विचरता हुआ इस तरह कलयुग के अंतिम पद में भी साढ़े तीन भाग व्यतीत हो गए हैं। मैंने अब तक आप लोगों का दुख दूर नहीं किया। अब मैं आपकी आज्ञा का पालन करूंगा। देव ऋषि पितरेश्वरों का तर्पण पूजा आदि करूंगा और पितरों का ऐसा आशीर्वाद मांगा कि संसारिक कर्तव्य करने पर कलयुग की बाधा उसे उत्पन्न न हो। हे राजन, धर्म वर्ण की ऐसी बातें सुनकर पितरेश्वर बोले, हे पुत्र, तू विवाह कर संतान उत्पन्न करके हमारा उद्धार कर। जिनके घर में तुलसी का वृक्ष, शालिग्राम, Mahabharata आदि ग्रंथ हैं, जहाँ कथा सत्संग होते हैं, हरि स्मरण कीर्तन और वैशाख धर्म आदि शुभ कर्म होते हैं, वहाँ कलयुग कभी बाधा नहीं पहुंचा सकता। हे पुत्र, इसलिए तू कलयुग की चिंता मत कर, शीघ्र घर जा और इस madhav mass में सबके उपकार के लिए मेष की संक्रांति में सभी तीस तिथियों में वैशाख धर्म कर, जिसे करने से करोड़ों गुना फल की प्राप्ति होगी। चैत्र की अमावस्या को पिंडदान, श्राद्ध आदि कर जल से भरा घड़ा दान कर और सभी के उपकार के लिए विवाह कर उत्तम संतान को प्राप्त कर। इसके बाद मुनि की वृत्ति धारण कर सुखपूर्वक दीपों में भ्रमण करना।
पितरेश्वरों की ऐसी आज्ञा पा धर्म वर्ण शीघ्र ही पृथ्वी पर आया और चैत्र मास में मकर की संक्रांति के दिन प्रातः स्नान कर देवों, ऋषियों और पितरों के निमित्त तर्पण किया। इसके बाद जल से भरा घड़ा दान कर पापों को नाश करने वाला श्राद्ध कर्म किया, जिससे उसके समस्त पितरों को मुक्ति प्राप्त हो संसार के आवागमन के चक्कर से छूट गए। इसके बाद विवाह कर उसने सुंदर संतान उत्पन्न की और संसार में इस पाप नाशनी तिथि अमावस्या प्रख्यात कर स्वयं गंधमादन पर्वत पर चला गया। इसलिए ये मधुमास की अमावस्या बड़ी ही शुभ है। अमावस्या तिथि के समान पितरों के निमित्त श्राद्ध तर्पण कर मुक्ति देने वाली अन्य कोई दूसरी तिथि नहीं है। इसके साथ ही वैशाख माह के 21वें दिन की कथा को हम यहीं विश्राम देते हैं। आप आपके परिवार पर सदा श्री हर विष्णु सहित भगवती लक्ष्मी की कृपा दृष्टि बनी रहे, इसी शुभकामना के साथ अगर प्रस्तुति अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।